अच्छा छाछ छोले अच्छा। पिरुल यानी कि जो पाइन लीव्स है वो देखने को मिलेगी।
बर्मन भर खून जमी।
अच्छा। आलू के गर्मा गर्म पकोड़े। भाई जहाँ पर ठंड से एक तरफ़ में हालत खराब हो रही है।
पर अरे छाछ छाछ
पर मतलब? अच्छा। बहुत प्यारे प्यारे घर देखने को मिल जाएँगे। तरीका भाई जैसे ये कितना खूबसूरत है भाई घर। मतलब भैंसोड़ा गाँव में एक और नए दिन की शुरुआत हुई है और सुबह सुबह उठते ही अच्छे खासे बादल और साथ में बारिश देखने को मिली। यानी कि जो आज का मौसम है काफ़ी ठंड भरा है, काफ़ी टाइम से बारिश आने के चांसेस लग रहे थे, लेकिन आज के दिन पर फाइनली बारिश हो पाई। वैसे तो बारिश आधी रात से हो रही, यानी कि जो कल रात की बारह बजे से बारिश लगी थी, और जैसे पहाड़ियाँ बादलों से घिरी है ना, ये बहुत ही प्यारी और बहुत खूबसूरत दिखाई दे रही है। तो जैसा हमने आज के दिन पर प्लान कर रखा था तो काफ़ी चीज़ें अब नहीं होने वाली है। दरअसल आज हम एक शूट के लिए निकलने वाले थे, जिसका हमने पहले काफ़ी टाइम से प्लान कर रखा था, लेकिन बारिश होने की वजह से अब लगता है पोस्टपोन करना पड़ेगा। काइंड ऑफ आप ये कह सकते हो शॉर्ट मूवी ना। अभी चलते हैं थोड़ा सा ये चाय पानी पीते हैं। तो अभी सुबह सुबह ब्रेकफास्ट की तैयारी है। आज के दिन पर ताई ने शायद मुझे लग रहा है पकौड़े पकौड़े बना रखे हैं कुछ। हाँ, यहाँ पर आज के दिन पर बारिश होने के बाद में थोड़ा सा मौसम ठंडा हो ही गया है। मुझे लगता है अगर जोगी मढ़ी में ऊपर में जाएंगे यहाँ से थोड़ा सा पंद्रह मिनट चलने के बाद में, तो शायद वहाँ पर तो और ज़्यादा ठंडा देखने को मिलेगा। और जिस तरीके से मौसम हो रखा है, अगर ऐसे ही ठंडा होगा ना तो मेरे वहाँ पर PahadiMe बर्फबारी हो गई होगी फिर तो। तो आलू के गर्मा गर्म पकोड़े, और यहाँ पर एक तरीके से आलू का पकौड़ा बनाया, यानी कि सिलबट्टे में पीस के ना आलू को उबाल, पहले आलू उबाला है, फिर सिलबट्टे में पीसा है और फिर उसके बाद में पकौड़ा बनाया।
हाँ, उबा उबा उबले
तो ये मतलब एक नया तरीका है भाई पकौड़ा बनाने का, मैंने पहली बार देखा। <laughs> और पकौड़े तो जो भी है गजब बने भाई, बहुत सही बनाए।
नाश्ता
हाँ, पकौड़े खाते हैं, ठंड भरा माहौल है, बादल लगे हैं, बारिश की बूंदें पड़ रही है धीरे धीरे, मतलब हल्की हल्की बूंदें हैं, तो पकौड़े उसमें बेस्ट मेरे हिसाब से। पकौड़ा, चाय और पकौड़ा पहाड़ों का बहुत फेमस। नाश्ता करने के बाद में सुबह सुबह पकौड़े खाने के बाद में मौसम हो गया काफ़ी प्यारा, यानी कि आज पूरे दिन भर ठंड रहने वाली है। तो दादाजी मिले हैं, साथ में चाचा जी मिले हैं, काफ़ी बढ़िया हो गया आपका नाश्ता पानी। तो अभी दरअसल हम लोग ना अभी प्लान ही कर रहे हैं कि आज जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था ना, हमने जो प्लान कर रखा था तो आज कहीं ना कहीं कैंसिल हो गया। मतलब सुबह के टाइम पर जब बारिश बंद हो गई ना, उस टाइम पर वहाँ पर हल्की फुल्की शेड पड़ना शुरू हो गई थी, हल्की फुल्की वहाँ पर किरण पड़ना शुरू हो गई थी धूप की। लेकिन अभी के टाइम पर फिर से मतलब बादल लग रहे हैं, लग रहा है आज पूरे दिन भर बारिश रहने वाली है। कि थोड़ी देर में घूमने चलेंगे। अभी सबसे पहले एक बार और चाय पीते हैं, क्योंकि ठंड भरा माहौल है भाई, और ठंड भरे माहौल में चाय तो चलती है। PahadiMe होने का फायदा फिर फ़ायदा क्या, जब चाय नहीं पीनी नहीं है।
हाँ, पहाड़ों में एक ही आनंद है, खाने पीने का नहीं है। यहाँ पे ठंडे मौसम में चाय पियो
और उसके साथ पकौड़े हो जाते गजब।
वो हमने खा भी लिए।
वही तो, वो निपटा दिया हम लोगों ने दरअसल।
<laughs> मजा।
अभी प्लान करते हैं और बॉडी वहाँ पर फिर से चाय लेके आ गई, एक और चाय देख रहे हैं गजब।
चलो कोई बात नहीं मेहमान है ज़रूरी नहीं है कि प्लेट में ही देनी है।
अरे यार कैसे मेहमान कैसी बात कर दी भाई। तो गाँव के कुछ पुराने ट्रेडिशनल घर बने हैं बहुत प्यारे प्यारे। अभी जितने भी लोग हैं शायद अंदर ही बैठे होंगे।
ओ दादी।
तो यहाँ से देखो वो नीचे हो गया बहेड़ गाँव और ऊपर में पूरा पूरा वहाँ पे धूप आना शुरू हो गया उन कोनों में। बारिश के बाद ना उतना अच्छा मौसम मतलब साफ़ नहीं हुआ है थोड़ा बहुत मतलब लाइट कम है तो इतना अच्छा दूर तक दिखाई नहीं दे रहा और थोड़ा बहुत यहाँ पर खेती खुती कर रखी है जो कि अच्छा लग रहा है। वैसे आज के 12 बजे तक बारिश बता रखी है दिन के और उसके बाद में मौसम क्लियर बता रखा है कल भी अच्छी खासी धूप है लेकिन देखते हैं फिर भी क्या होता है। और यह है दादी का किचन। बोली और दादी चाय तभी पियाया?
हाँ।
नहीं इतना किचन।
यो सारे किचनै छ हमारो।
अच्छा तो ये दादी का किचन है भाई।
अरे दादी।
दादी ने बिल्कुल ठाटी बाँध रखी क्या बोल रहे यहाँ को परंदा बोल रहे तो दादी ने परंदा भी बाँध रखा है बढ़िया।
हाँ।
और साथ में यहाँ पे पानी गर्म हो रहा है।
पानी गरम करी
अच्छा।
हमारो गोर बचुर छनी छी तो आपी हैप्पी छवा
हाँ हाँ। तो मतलब मुझे लगता है मैं पहली बार किसी का देख रहा हूँ जिसका इतना बड़ा किचन है। उस कोने से लेके और इस कोने तक।
तो यो डंडे डंडे छ ना माथि तो यो माथि भित्र खण्ड छ यो बाहिर खण्ड छ।
हाँ हाँ हाँ। हम्म, तो ये डंडल हो गया बाहर खंड मतलब।
बाहर का खण्ड।
और भीतर वालों को?
भित्र लकड़ी उकड़ी राखी रही हाँ।
अच्छा अच्छा भीतर में लकड़ी उकड़ी इकट्ठा ये सब चीज़ें करना इन सब चीज़ों के काम आता है।
हाँ।
और देखो यहाँ पे गाँव में कैसे करते हैं जैसे नॉर्थ ईस्ट में कहीं पर भी होता है ना चाइना में भी होता है उत्तराखंड हर जगह पे तो ये लकड़ी सुखा रहे हैं साथ साथ में।
हाँ सुकाना कन्चो हैं?
अनकेर बोल ना? अनकेर।
आगे आगे
तो अनकेर में लकड़ियाँ सूख रही है और नीचे आग जल रही है।
आग जल्ने।
बढ़िया। देखो ये कितना प्यारा डिज़ाइन बना रखा है यहाँ पे। ये देखो यहाँ पे लहसुन देखो लहसुन कितनी प्यारी हो रखी है। और साथ में सीज़न में कहीं फूल नहीं खिलते ना फूल भी खिल रखे हैं भाई यहाँ पे अच्छे खासे। तो यहाँ पर कुछ पुराने पुराने घर है। शायद कुछ गौशालाएँ रही होंगी कुछ घर भी है। और पलायन इस घर इस गाँव में ना जमगर हुआ इस गाँव में भी अच्छा खासा। तो अगर आप ये ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर देखो घर देखो कितने प्यारे प्यारे। कुछ घर टूट भी चुके हैं एक घर शायद यहाँ पर भी रहा होगा तो ये भी टूट चुका है। और माल्टे मूल्टे थोड़ा बहुत होती हैं जैसे अपने उस साइड में होते हैं। साथ में यहाँ पर देखो इसे क्या बोलते हैं यार?
लिम्बा बड़े वाले नींबू है ये बड़े वाले।
लिम्बा। हाँ तो ये बड़ा वाला नींबू है दरअसल लिम्बा कहते हैं इसे। तो यहाँ पर लिम्बा भी देखो लिम्बा भी सही अच्छा खासा हो रखा है फिर। यहाँ पर देखो घर कैसे टूटे पड़े हैं ना कई सारे। जहाँ पर हम लोग रह रहे हैं वो ये वाला घर है दरअसल। ऊपर से देखो ऊपर से कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है ना। और साथ में बारिश आने के बाद में थोड़ा सा पहाड़ों में तो जान आ ही गई है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि पहाड़ खिलना शुरू हो गए। जैसे आप गाँव की तरफ़ में जाएँगे तो आपको बहुत प्यारे प्यारे घर देखने को मिल जाएँगे। घरों के आगे जो सब्ज़ी हो रही है, सब्ज़ी बहुत प्यारी है और साथ में पेड़ पौधे और सामने दिखाई दे रहे हैं पूरे बादल। ये ना गाँव में एक अलग ही फील देता है मतलब बहुत ही काफ़ी सालों बाद देख रहा हूँ चबूतरा भाई। तो चबूतरा भी देखो कैसे झुका पड़ा पूरा का पूरा पेड़ ना।
हाँ।
कितना सही है, बढ़िया। तो यहाँ पर चबूतरे देखो कैसे गिरे पड़े हैं, जहाँ पर भाई किसी चीज़ की कीमत नहीं होती वो <laughs> ऐसी होता है वहाँ पे।
यहाँ पे नीचे भी गिरे पड़ा बहुत सारे
हाँ कितने सारे गिरे पड़े यहाँ पे। पूरा का पूरा पेड़ ना बिल्कुल झुका पड़ा दरअसल नीचे चबूतरों से।
इनका साइज़ अभी छोटा है तो और बड़े होंगे ये।
अच्छा ये छोटा साइज़ है।
हाँ इससे थोड़ा और बड़े होते हैं।
मतलब ऐसे दो गुना लगा लो।
दो गुना नहीं इससे थोड़ा और बड़े होते हैं।
हाँ चबूतरा क्योंकि मैंने बाज़ार में ना बहुत बड़ा बड़ा देखा है, इससे दो दो तीन तीन गुना देखा है, लेकिन जो भी है भाई बहुत बढ़िया।
हाँ। ये पूरी तरीके
बहुत सालों बाद मतलब चबूतरे का पेड़ देखा। गाँव में ना मतलब मार्केट की बात नहीं कर रहा हूँ, गाँव में बहुत सालों बाद देखा। और दादाजी से मिलाते हैं अब तो दादाजी पूरा अपने ट्रेडिशनल अवतार में आ चुके हैं। <laughs> तो देखा दादाजी को, ये नीचे किस चीज़ का हो गया?
पीतल काशी तांबा
पीतल कांसा। हाँ और ये ऊपर में भाई सजड़ू भी देखो कितना बड़ा सजड़ू है।
वो मट्टी का ऊपर वाला हिस्सा।
हाँ मिट्टी का हाँ बढ़िया।
मट्टी का है बाहर से तार लगा रखा है।
हाँ ये तो है मतलब पूरा फील ले रहे हैं दादा ठंडियों का। बर, अब बर्फ़ पड़ जाता मज़ेदार है।
मज़ेदार। ले ले ले। मार दम।
नहीं।
अरे काम आएगा बुढ़ापा में।
बर्फ़ नहीं।
बुढ़ापे में काम आएगा सारा।
तो दादा सीधा ऑफ़र कर रहे हैं भाई कि लो बोला।
वो कह रहे हैं आजकल लड़कों की शादी नहीं हो रही तो एक सहारा यही है।
टाइम पास करने का। अच्छा है बढ़िया ठीक है दादाजी करो आप एंजॉय करो।
अच्छा गाँव को दो ना।
मेरा है पावो। जहाँ पर ठंड से एक तरफ़ में हालत ख़राब हो रही है वहीं ना यहाँ पर घर बन रहा है। तो मुझे लगता है घर बनने के लिए बारिश बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। तो पूरी ठंड भरे माहौल में मतलब लगे हैं अभी के टाइम पे। और ये भी यार घर बनाना एक बहुत बड़ी चुनौती होती है ना कि ठंडियों के टाइम पर वो भी कंप्लीट करना और उसमें ऊपर से बारिश हो जाए तो बड़ी परेशानियाँ होती है फिर। होता क्या है गाँव में दरअसल जो खाना पीने के बर्तन होते हैं उनके लिए बिम्बार का यूज़ कम ही किया जाता है। जैसे कि यहाँ पर ना इस कढ़ाई में राख और कोयले रखें तो इससे यहाँ पर बर्तन को मांजा जाता है। गाँव के सुबह के सुबह के काम काम काज चल रहे हैं। तो ताई जी कुछ दिखा रही हैं बोला उस साइड में चलते हैं दिखाते हैं। और फिर उसके बाद में जो बर्तन अभी रखे ना उनको जहाँ पर मांजा जा रहा था उनको दिखाते हैं फिर। <laughs> तो यहाँ पे अभी हाँ
प्याज लाखों प्याज लाखों पता ठंड लगणु तो लकड़ी तने भीतर।
लकड़ी है लकड़ा है तो भीग गया आपका।
हाँ भीगी पर तो सूख जाला आगिल अनगिर धरे हो।
अनकेरी। हाँ तो अनकेर में मतलब एक गीली हो गई ना लकड़ियाँ।
हाँ।
तो आप लोग को खल वाली खल लकड़ू खल का बना दे।
हाँ वो अनगिर अनगिर अच्छा खेत में यो कटको लगा ना कट्टा।
ना ना लकड़ा पूरा इकट्ठा का कर दे। हाँ कटगल हाँ।
हाँ छन मो घर मो।
हम्म, हमारे को दरअसल खल बुल दी वहाँ को।
कहाँ मटर
देखो भाई अच्छी खासी खेती हो रखी है मतलब गुणी बांदर नहीं रहती है
रेंची पता हकांत हम।
हाँ तो ये देखो मटर भी कितने अच्छे हो रखे हैं ना एक ही पौधे पे भाई काफ़ी सारा हो रखा है यहाँ पे। मतलब एक तो नहीं तीन चार पौधे हैं शायद लगातार। प्याज का बीज तो यहाँ पर पहाड़ों में प्याज का बीज बनाया जाता है कुछ इस तरीके से बनाया जाता है। तो ये प्याज का बीज हो रहा है यहाँ पे हो गया पूरा का पूरा लहसुन।
ये लहसुन आपक घारक लहसुन चा कि
हाँ हाँ घर
का क्या बीज लेके हैं?
यो लगा दो आगा गया बस तुम बार
साथ में यहाँ पर माल्टा देखो भाई, माल्टा कितना प्यारा हो रखा है यहाँ पे। ये ताई जी का किचन है और ये क्या अच्छा पर मतलब?
पर अरे छाछ छाछ आ गया लकड़ी
अच्छा तो ये दरअसल छाछ निकालने का, ये लकड़ी का है ये तो हाँ?
हाँ। हाँ ये तो छाछ छाछ
ये लकड़ी का है दरअसल और ये दही है।
ये ये माखन मेरा छोड़ा
अच्छा छाछ छोले अच्छा। तो हम हम लोग करते हैं चीन मिट्टी के बर्तन यूज़ करते हैं। यहाँ पर ये पूरा पूरा लकड़ी का है भाई और ये पूरा किचन है ताई का।
हाँ।
बढ़िया, बड़ा खूबसूरत सा किचन है। बहुत अच्छा किचन चापक।
अरे कारण तब फुका भी गड़ा नहीं तो नहीं पुराना जमाना का आप लोग को नए फ़ैशन है
हाँ हाँ। और यहाँ पर एक और चीज़ है, ये दरअसल ना यहाँ पर ओखल है। तो ओखल को अक्सर आपने पत्थरों का देखा होगा, लेकिन यहाँ पर ना पाइप काट के लगा रखा है भाई इसमें।
ना।
थोड़ा सा आगे आए हैं लास्ट वाली लोकेशन से दरअसल ना, यानी कि किचन दिखाने के बाद में। और भाई लुक एट दिस, कितना खूबसूरत है भाई घर। मतलब इनको देखने के बाद में पहाड़ों में फील आता है भाई कि गांव भी कुछ है।
और अचानक बारिश चालू हो गई।
दरअसल थोड़ी बहुत ठंड है लेकिन चलेगा, मतलब थोड़ी बहुत बारिश भी अब धीरे धीरे शुरू हो रही है, तो मुझे लगता है इतना बहुत चलेगा। थोड़ा सा कहीं पर रुकेंगे तो फिर बारिश से कोई चक्कर नहीं है ऐसा, मतलब भीगने भूगने का अभी के टाइम पे। बाकी ये जो सूखापन था ना, बारिश आने के बाद में इनका कलर भी देखो, कलर भी कैसे खिल गया। और इसे क्या कहते हैं, ये कंडला है ना, कंडेला।
हाँ।
तो ये कंडेला घास है, इसको मतलब जब पानी की कमी होती है ना तब इसकी डंठल खा सकते हैं दरअसल। अभी तक जिन घरों की मैंने छत बताई है उन घरों की छत कुछ जैसे ऊपर वाले पत्थर है ना उनसे बनी है, यानी कि अगर ये पत्थर देखोगे इनसे बनी है, लेकिन अब इसकी छत देखोगे तो इसकी छत देखो कितनी खूबसूरत है। पत्थर स्पेशली कहीं से मंगाया होगा भाई, कटिंग वाला पत्थर है। ऐसे यहाँ पे ना पहाड़ों में खाने निकलती है दरअसल पत्थरों की, तो उसका यूज़ किया गया यहाँ पे। और बारिश होना शुरू भाई, कहाँ चलना है?
हाँ यहाँ से चलते घूम के।
हाँ, और यहाँ पर देखो अब जैसे बारिश शुरू हुई है तो गौरैया देखो भाई,
हम्म।
सब बैठना शुरू हो गया। अब धीरे धीरे अपनी जगह ढूंढेंगे फिर। तो गांव से थोड़ा सा नीचे आने के बाद में गौशाला वाला एरिया शुरू हो गया। और यहाँ पर अगर आप छतों में ध्यान से देखेंगे ना तो ये दरअसल पिरुल यानी कि जो पाइन लीव्स होती हैं उनका यूज़ किया गया छत में रखने के लिए। और करते क्या है कि जो गाय बकरी कुछ भी होती है ना उनके नीचे रखते हैं दरअसल इस घास को, जिससे कि आजकल ठंडियों के टाइम में गौत दरअसल जब वो पेशाब करते हैं ना, यूरिन करते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है। तो इसलिए करते क्या उनके नीचे रखते हैं दरअसल इसे। और फिर एक खाद भी बन जाता है, खेतों के लिए अच्छी खासी खाद बनती है। और ये देखो गलियारा कैसे बना रखा है, सीढ़ियाँ इस साइड से भी है उस साइड से भी है, और नीचे सामान रखा है, तो पूरा डिज़ाइन के साथ में बना रखा है भाई, बढ़िया। यहाँ पर दादाजी से बात करने के बाद में काफ़ी अच्छा लगा उनसे बात करके, पुरानी पुरानी बातों पे बात करी, पुराने पुराने टॉपिक्स पे बात करी दरअसल। और यहाँ पर देखो हर जो क्षण में आपको ना पिरुल यानी कि जो पाइन लीव्स है वो देखने को मिलेगी, जितनी भी आपको गौशाला दिख रही है उन सब के ऊपर में।
तो जितने भी लोगों की गाय होंगी, साथ में पलखुन लगी हैं, जो कि सर्दियों के लिए घास स्टोर करने का एक तरीका है। और अभी चलते हैं वहाँ पे जहाँ पर कि घर बन रहा है अभी। और एक ये वाला घर है तो ये वाला घर भी काफ़ी बड़ा है। और घरों पे मैंने एक चीज़ देखी कि जो ये ऊपर में ये यूज़ हो रखा है ना, ये लकड़ी का है दरअसल, लेकिन यहाँ पर पूरा का पूरा पत्थर यूज़ हो रखा है इस पर चलते हैं, थोड़ा उस साइड में दिखाते हैं। घर बन रहा है, बारिश लगी है हल्की फुल्की, लेकिन मुझे लगता है हल्की फुल्की बारिश ठीक ठाक है घर बनने के लिए।
पूछो ना तुम्हें।
गुड नमस्ते।
नमस्ते बेटा नमस्ते।
सब बढ़िया?
हाँ भाई बढ़िया तू खोंदा रोनी कूड़ू।
अच्छा। हाँ बारिश भी लग गई ना। तो यहाँ पर दादी देखिए यार, दादी की शक्ल बता, मेरी दादी से मिलती है। और एक चीज़ और, दादी थोड़ा सा ऐसे करना।
ये ना
ये काल, ये है ना जो आपका?
हाँ
सेम मेरी दादी के यहाँ पे भी ऐसे ही था।
ये छाता मरला मुड़नी म्यार बर्मन भर खून जमी।
अच्छा अच्छा
और मुन घुमन म्यार अत दवाई खान भी बेटा।
अच्छा। मेर
अत दांत भी टूटी म्यार यख में
मेरे दादी की ना सेम ही नहीं चा चेहरे पर भी।
आयो।
हाँ ये कालो ना जो निशान, सेम था मेरे दादी की भी।
हाँ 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 भैया मेरे
तो दादी का बोला चोट की वजह से हुआ था। तो ये घर आप कोल घर बनो चा दुई आपा की ची?
हाँ हाँ।
अच्छा तो ये पूरा घर दादी का ही बन रहा है भाई।
जोगी मठ बड़ो बड़ो भारी मकान बड़ो रिटेयर होगा ये।
अच्छा
और बुआ तब हो दिल की दुई।
ऊपर भी बना बोला घर ना जोगी मठ में।
हाँ बेटे
जब जाएँगे वैसे मैंने दिखाया भी है पहले।
हाँ।
और ये है तरीका भाई, जैसे ये क्या बना खिड़की की दरवाज़ा? अच्छा अच्छा।
ये भीतर जाके खातिर बनाना भला ठीक है।
तो ये दरवाज़ा बन रहा है यहाँ पे पूरा। सही है, बढ़िया है मतलब। और साथ में इस साइड में ना ये पत्थरों का और ईंटों का घर बन रहा है। सही बन रहा है ना, देखो पूरा ढोला बाँध रखा है, सब्बल भी लगा रखे हैं, कितनी सारी चीज़ें यूज़ कर रखी है भाई। और ये वाले शायद छत भी पड़ी है अभी कुछ दिन पहले। सही है यार अच्छा है है ना?
हम्म।
एक तरफ़ में घर बन रहा है और साथ साथ में देखो सूरज की किरणें भी आना शुरू हो गई भाई गाँव में, जो कि अच्छी चीज़ है मतलब घर बनने के हिसाब से तो होना ही चाहिए ऐसा। और यहाँ से प्यारा सा गाँव भाई, भैंसोड़ा गाँव। एक बात बोलो, वैसे गाँव की फील तो है भाई आपके गाँव की। हाँ मतलब प्रॉपर फील आती है कि हम किसी जगह पर आए हैं।
हमने आपको हर हर जगह से गाँव दिखा दिया पर आधे आधा ही दिख रहा है कहीं से भी पूरा नहीं दिख रहा।
हाँ पूरा नहीं दिख रहा, बस ये है। और वो देखो चिड़िया।
हाँ।
कहाँ?
ये तार में भी है नीचे भी है तार में भी है।
नीचे नीचे। तो ये कितनी सारी गौरैया हैं दरअसल, अब अक्सर गौरैया देखने को मिलती नहीं है वैसे। और ये पूरा दादी का ही घर है।
नहीं ये हमारे ताऊ जी है ये उनका है।
अच्छा। तो भाई देखो, इस घर पे काफ़ी बड़ा घर है ना तो दोनों साइड से वहाँ पर भी सीढ़ी बना रखी है, इस साइड से भी, उस साइड से भी, और बीच में एक गलियारा बना रखा है जहाँ पर कुछ सामान रख सकते हैं, देखो।
हाँ।
और इस पे भी ऐसे ही कर रखा है।
ये ताऊ जी के घर है मेरे।
हाँ। बाकी आज के दिन पर पूरा गाँव घूम लिया भाई, मज़ेदार। मणि की मार्केट घूम ही रहे हैं, शाम के टाइम पे ठंड काफ़ी ज़्यादा हो गई है, यानी कि शायद ना कहीं पर बारिश हो रही है। और सामने देखो बादल कितने प्यारे दिखाई दे रहे हैं। बहुत ऊंचाई में है, जो काले बादल है वो ऐसे लग रहे हैं जैसे पहाड़ी हो, लेकिन पहाड़ी नहीं है भाई, पूरे के पूरे बादल लगे। और साथ में अभी ऐसा करते हैं कि इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। उम्मीद है कि आप सभी ने वीडियो एंजॉय किया होगा। यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं तो फेसबुक पेज पे आप विजिट कर सकते हैं, ohopahadi नाम से है। एंड फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप यूट्यूब पे विजिट करते हैं सेम नाम से। तो मिलते हैं दोस्तों कल के ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।